नमस्कार इस ट्रेनिंग शंखला में हम बात करेंगे कि हम किस तरह शूट करें कि हमारी वीडियो स्वाभाविक लगे वीडियो देखते समाएं लोगों के सामने अलग-अलग शॉट्स बहुत ही आराम से एक से दूसरे पर जाने चाहिए दो शॉट्स के बीच एक सहजता या निरंतरता होनी चाहिए दर्शक को ये नहीं लगना चाहिए कि अचानक से कुछ और ही सामने आ गया इससे वीडियो अस्वाभाविक लगेगी अगर हम कुछ नियमों का पालन शूटिंग के दौरान करेंगे तो हम शॉट्स के बीच निरंतरता बनाए रख सकते हैं इनके बारे में हम थोड़ी और गहराई से जानते हैं जब हम एक ही जग है अपना कैमरा रख कर एक ही चीज शूट कर रहे हों और कैमरा के रिकॉर्डिंग कई बार बंद और चालू करके एक ही तरीके का शॉट ले रहे हों तो इन शॉट्स को एक साथ देखते समय द्रश्य में एक जटका सा लगता है मान लीजिए कोई किसान दीदी, बाकी दीदियों को किसी खेती की तकनीक पर सावधानिया और संदेश दे रही है तो ऐसा कई बार होता है कि हमारी दीदी एक ही बार में सही वाक्य नहीं बोल पाती उस समय हमें अपना कैमरा बंद करके अलग-अलग वाक्यों के अलग शॉर्ट्स लेने पड़ते है यदि हम अपना कैमरा उसी जगे रखकर तीन-चार शॉर्ट्स लेते हैं तो वो कुछ ऐसा दिखेगा धान का बीज हम कई से तयार करेंगे उसमें क्या-क्या सब धानिया हमको बरतनी होगी उसके बारे मेर दीदी आप बताईये नमक के बना करके ऐच्छी तराow सब चरपाच पानी से भो द्या थे के खोड़ देना है इसके बात उसको चान करके अच्छा पानी में तो इसको बीस घंटे तक उसको फुलने के लिए रख देना है उसके बाद बेबी स्टिन मिलाना है। बेबी स्टिन मिलाने के लिए क्या साउधानी आपको वरतना है। या आप हाथ में दस्ताना या पन्नी लगा करके उसको मिलाई लाएंगे। अब आपने ये ध्यान दिया होगा कि इन शौट्स को देखते समय द्रश्य में एक जटका सा देखता है और बहुत प्राकरतिक नहीं लगता। इसमें निरंतरता बनाये रखने के लिए हमें 30 डिगरी वाला नियम मानना चाहिए। ये नियम ये बताता है कि हमें दो शौट्स नहीं मालूम पड़ेगी। अब यहीं शौट्स जब तीस डिगरी के नियम का पालन कर के लिए जाएं तो ये कुछ ऐसे दिखेंगे। कि निमास्तर के परियोग करे से उमें हैं कि फसल में जे कीरा लगयी ची ये उकारना सो जाए छिए. दूसरा है कि निमास्तर बनावे में कोई खर्च ना है और तिसरा फायदा है कि निमास्तर के शिरकाब से पेर पाउधा स्वास्त होई और अच्छा फसल होगा हम एक और निम का पालन कर सकते हैं ये है अलग-अलग प्रकार के शॉट्स का इस्तेमाल करना हमने पिछली एक प्रशिक्षन स्रंखला में सीखा था कि कई प्रकार के शॉट्स होते हैं जरूरत के अनुसार हम अलग शॉट्स ले सकते हैं जब दीदी सावधानी के बारे में बता रही है तो बीच वाला शॉट्स इस्तेमाल कर सकते हैं और जब ये संदेश दे रही है तो उनका पास वाला शॉट्स लिया जा सकता है देखते हैं कैसे उसके बाद उसको बेबिस्टीन मिलाने के लिए एकदम सतर्क रहना है उसके लिए आप दस्ताना या पनी पहन करके अच्छी तरह उसको मिला देना है उसको जुट के बोरे को लपेट करके चवविस घंटे तक उसको छायादार जगह में रख दीजिए इन दो नियमों के अलावा एक और नियम है 180 डिग्री वाला नियम मान लीजिए जीवी का सहिली किसी गर्भवती महिला के घर उनसे संतुलित आहार के बारे में बात करने आती है जीवी का सहिली और दीदी एक दूसरे के सामने बैठ कर बात करती है अब जरूरी ये है कि हमारा कैमरा पूरे समय अलग-अलग शॉट्स लेते समय एक ही तरफ रहे दूसरी तरफ ना जाए यदि जीवी का सहिली कैमरा के बाईं तरफ है तो वो उसी तरफ रहे और दीदी दाईं तरफ है तो उसी तरफ रहे देखिए दीदी गर्भवती महिला को कैसे क्या करना है आहां के जनकारी है दीदी ना जनकारी एक गोली रोज अगर इस नियम का उलंगण होता है तो देखते हैं कि क्या होता है यह देखने में बिल्कुल ही अजीब और गलत दिखता है जिसे जहां होना चाहिए था वो उससे उल्टी दिशा में है कि अधिया राम राम काई गड़ी रहा है चारु नेंदी रहा है चाना कत्रा दिन का हुगा यह यह वीशे पचीश दिन टाहिए अधर है एकामा अपने आज फिर्मेंट ट्रेप लगावांगे अपना जी जड़ा है नी जड़ा मा इल्ली आनसी पहले आपड़कुज़ डिप फ्रेम में अंदर आना और फ्रेम से बाहर जाना पहले वाले नियम की तरह ही हमें दिशा का ध्यान रखना होता है जब लोग हमारे फ्रेम में अंदर आते हैं और फ्रेम से बाहर जाते हैं जैसे यदि कोई दाएं से बाएं जा रहा है तो वो हमारे फ्रेम में दाएं से अंदर आएगा बाएं दिशा में चलेगा और फ्रेम से निकल जाएगा अब जब हम उसका दूसरा शौट लेंगे जैसे कि जब वो घर के अंदर आ रहा है तो फिर हम उन्हें दाएं से अंदर आते हुए ही दिखाएंगे अगर हम ऐसा नहीं करते हैं तो देखिए कैसा लगेगा हमेशा शूटिंग करने से पहले हमें अलग-अलग शौट्स की सूची बना लेने चाहिए जिससे हम शौट्स का भरपूर फायदा उठा सकें इस वीडियो में आपने देखा कि कैसे कुछ ही नियमों का पालन करने से हमारी वीडियो कितनी स्वभाविक लगती है और एक शौट से दूसरे शौट में जाने में सहजता रहती है इन सभी नियमों को ध्यान में रखिए बड़िया वीडियो बनाईए जो दर्शकों को पसंद आए बड़ियो प्यान में बनाईए लोगती है इन सभी निया निया जो दो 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 में जाए झाल झाल